डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel study with Dular में। बच्चों, एक समय था जब Ramleela, कृष्ण लीला, राजा हरिश्चंद्र की कहानी, इस तरह की लीलाएं उस समय बहुत प्रचलित हुआ करती थी। और इसका कारण यह है कि आज टेक्नोलॉजी जितनी फास्ट हो गई है उस तरह का उस समय नहीं था। उस समय लोगों को मूवी देखना बहुत मुश्किल था, बहुत मुश्किल से लोग मूवी देखते थे। और आज सबके घर में टीवी, टेलीविज़न और मोबाइल सबके हाथों में हो चुका है, इसीलिए अब Ramleela, कृष्ण लीला लोकप्रिय नहीं रहा। जब मैं बच्चा हुआ करता था तो कई बार मैंने खुद रामलीला का नाटक देखा है, लेकिन अब वो आप लोगों को दिखाई नहीं देगा। तो इसी तरह का एक कहानी यहाँ पे दिया हुआ है, तो आइए देखते हैं ये चैप्टर कौन सा है। ये Class5 का हिंदी बुक है, Ch 15 है और इस चैप्टर का नाम है रामलीला। तो रामलीला से संबंधित कुछ यहाँ पे स्टोरी दिया हुआ है, तो इसको हम लोग पढ़ेंगे तभी पता चलेगा। तो आइए हम लोग इसको पढ़ना शुरू करते हैं। पेशा में कोई पेशा हुआ भी तो रामलीला का दल रखने का पेशा हुआ। दुकानदारी का पेशा होता, जमींदारी होती, महाजनी होती, कोई भी कैसा भी पेशा होता एक बात थी, मगर रामलीला का दल रखने का पेशा वह भी खानदानी पेशा है। सात पुश्तों से रामलीला का दल चला आता है। रामरतन जरा आधुनिक बुद्धि का आदमी था। तो रामरतन यहाँ पे एक व्यक्ति है जो इस तरह से सोच रहा है कि ये भी कोई पेशा है रामलीला का टीम रखने का। अगर कोई दुकानदारी होती, जमींदारी होती तो वो अच्छा बात था, लेकिन रामलीला अब वो मॉडर्न ज़माने का आदमी हो चुका है, क्योंकि आज के समय में रामलीला बहुत कम ही रह गया है, नहीं के बराबर है। अतः अपने इस पेशे को पसंद नहीं करता। जाहिर सी बात है, जो वैसा पेशा जो समय के साथ ना चले वैसे पेशे को लोग पसंद नहीं करते। इसी तरह का रामरतन भी ऐसा व्यक्ति है जो इस पेशे को पसंद नहीं कर रहा है, मगर खानदानी चीज़ है, रामलीला वह छोड़ नहीं सकता, अपना दल तोड़ नहीं सकता। अब पुश्तों से जब चली आ रही है तो मुमकिन नहीं है कि इसे छोड़ा जाए। मगर ये जो एरा गैरा नत्थू खैरा आकर राम बनते हैं, लक्ष्मण बनते हैं, वशिष्ठ और विश्वामित्र बन जाते हैं, यह रामरतन को पसंद नहीं। अब कोई भी ऐसा व्यक्ति जो उसके लिए सूटेबल ना हो, उपयुक्त ना हो और उसका रोल करे तो अच्छा नहीं लगता। इसी बारे में सोच रहा है रामरतन कि कोई भी आके जो है राम बन जाता, लक्ष्मण बन जाता है, यह राम की पैरोडी हो जाती है, लक्ष्मण का उपहास हो जाता है, राजा दशरथ की मिट्टी पलीद होती है और महाज्ञानी वशिष्ठ के मुंह से ज्ञान के बदले अज्ञान ही ज़्यादा निकलता है। अब यहाँ पे जितने भी रोल हो रहा है, जितने भी अभिनय कर रहे हैं कलाकार, अब उस तरह से सूटेबल नहीं हो रहा है। उस रोल का जो है, उस पार्ट को वो, अ, असम्मानित, अपमान हो रहा है वो इस तरह से, क्योंकि सूटेबल व्यक्ति नहीं हो रहा है। इसलिए रामरतन रामलीला के इस पुराने ढर्रे में परिवर्तन करेगा। अब वह ऐसा फैसला कर लेता है कि नहीं, जो सूटेबल व्यक्ति रहेगा, जो उसके लिए उपयुक्त रहेगा, उसी आदमी को उसका रोल देना है। कहीं भी जब अभिनय किया जाता है तो हमें भी वैसा ही चाहिए जो उस रोल को सूट करे। तो इस तरह से आज का मूवी जो बॉलीवुड में बनता है तो डायरेक्टर लोग जब कहानियाँ लिखते हैं तो जितने सारे एक्टर होते हैं तो उसके दिमाग में वो छप जाता है कि नहीं, इस कहानी के लिए ये हीरो या ये हीरोइन जो है सूटेबल रहेगा। तो इस तरह से मन में रख के वो उस कहानी को बनाते हैं। इसी तरह का राम रतन भी वही सोच रहा है। राम रतन पाँच दिनों से परेशान है। वह कोई ऐसा बालक खोज रहा है जो राम का पाठ कर सके। ऐसा ही वह किसी सांवले सलोने बालक की खोज में घूम रहा है। तमाम ढूंढ आया, लेकिन राम रतन को ऐसा बालक नहीं मिला। अब देखिए, राम रतन यहाँ पे काफ़ी परेशान है। वो राम के लिए जिस बालक को खोज रहा है जो उस रोल को निभाने में उपयुक्त होगा, इस तरह का बालक उसे अभी तक मिल नहीं रहा है। खोज खोज के वह थक चुका है। जो देखने में आते हैं वे जी को जचते नहीं, सब में एक दो त्रुटियां अवश्य आगे आ जाती है। वैसा मनचाहा बालक नहीं मिलता। अब जितने भी लोगों को वो देख रहा है उसके, उसके हिसाब से लोग जच नहीं रहे हैं, वैसा कोई मिल नहीं रहा है। जाने मिलेगा भी या नहीं मिलेगा। अब उसके मन में आ रहा है कि पता नहीं ऐसा बालक जो राम का रोल निभाएगा मिलेगा भी या नहीं मिलेगा। पांचवें दिन राम रतन निराश हो गया। जब किसी काम को हम करते हैं और उसमें जब हम आगे नहीं बढ़ते हैं, सफलता नहीं मिलती है, तो निराशा स्वाभाविक है, वो आ ही जाती है। जब राम ही नहीं तो रामलीला भी नहीं। वह थक गया, शरीर से भी मन से भी। उसे लगा जैसे वह कूड़े के अंदर शालिग्राम ढूंढ रहा है। ऐसा होना मुश्किल है, भला कहाँ मिलेगा। उसे लगा कि इतनी बड़ी धरती पर वह सबसे ज़्यादा लाचार प्राणी, उसकी परेशानी में कोई उसका सहारा नहीं हो सकता। कुछ ऐसा वो करना चाह रहा है, अब उसकी परेशानी को कोई समझ नहीं पा रहा है। ढूंढ तो रहा है लेकिन उसे मिल नहीं रहा है। भला यह रामलीला का दल क्या हुआ कि परेशानी का भंडार हो गया। वह थक कर पार्क की एक बेंच पर बैठ गया। अगर राम का पाठ करने वाला बालक नहीं मिला तो फिर रामलीला कैसे होगी। निश्चित रूप से रामलीला में राम का ही रोल सबसे महत्वपूर्ण होता है। अगर वही ना रहे तो फिर रामलीला होने की तो बात ही नहीं होती। तभी वह देखता है कि वैसा ही अबोध, वैसा ही भोला, निर्मल, निश्चल, सांवला सलोना बालक पार्क में तितलियों के पीछे दौड़ रहा। कौन लड़का है, किसका लड़का है? अगर यह राम का पाठ करे तब तो फिर कुछ कहना ही नहीं है। अब वह एक बच्चे को देखता है और उस पर मोहित हो जाता है और उसे लगता है कि बिल्कुल जैसा मैं ढूंढ रहा हूँ बिल्कुल ही वैसा ही बालक है, निर्मल निश्चल, जिसमें, जिसके मन में कोई कपट ना हो, इस तरह का बच्चा, सांवला सलोना बच्चा पार्क में तितलियों के पीछे दौड़ रहा है। आगे देखते हैं। उसने बालक को बुलाया, अपने पास बिठाकर उससे तरह तरह की बातें पूछने लगा। लड़के ने कहा, मेरे पिता नहीं हैं, मेरी माँ है, वह क्या करती है मैं नहीं जानता। हमारे घर में तीन गायें हैं, माँ उसका दूध दुहती है, एक गवाला आकर उसका दाम दे जाता है। हमारे एक मामा कहीं नौकरी करते हैं, जब वे आवेंगे तो मेरे लिए एक दोना मिठाई लावेंगे और एक रबर की गेंद लावेंगे, फिर वे मेरे लिए कोट सिला देंगे और हाफ पैंट खरीद देंगे, फिर कोई तकलीफ नहीं रहेगी।
जब उस बच्चे को अपने पास बैठाकर वह कई सारे सवाल पूछने लगता है तो अपने बारे में वो बच्चा बतलाता है कि मेरे पापा नहीं हैं, मम्मी है और घर में क्या होता है वो तो मालूम नहीं, परंतु तीन गायें हैं और उन्हीं तीन गायों का दूध बेचकर हमारा घर उसी से चलता है और मेरे मामा नौकरी करते हैं कहीं बाहर और वह जब आएंगे तो उसके लिए मिठाई ला देंगे, कपड़े ला देंगे। इस तरह से वो जो अपने मन में सपने देखता है उसी तरह का वो बतला रहा है। और जो बातें बतला रहा है या इस समय का नहीं है, वो काफ़ी पुरानी बातें हैं। उस समय, उस समय के बच्चे मतलब इस तरह की बातें सोचते थे। आजकल के बच्चे तो नहीं लगता है कि वो एक दोना मिठाई के बारे में सोचेंगे। इस बालक को पाकर राम रतन ने मानो आसमान का चांद पा लिया। अब राम रतन को ये बालक मिलने से वो इतना ज़्यादा खुश हो रहा है कि उसका मेहनत जो है, उसका मेहनत साकार हो गया। राम के लायक ऐसा बालक मिलना असंभव था। थोड़ी देर बाद वह उस बालक की माँ के सामने खड़ा था और उसकी शंकाओं का समाधान कर रहा था। उसकी माँ को जो हिचक थी, सौ रुपये की आवाज़ सुनते ही मिट गई। अब यहाँ पे राम रतन उस बच्चे को देखा और लगा कि नहीं, ऐसा राम के लिए कोई दूसरा रोल करने वाला नहीं मिल सकता। इसीलिए वह उसकी माँ के पास जाता है और उसको बतलाता है कि मैं आपके बच्चे को ले जाना चाहता हूँ। तो उसकी माँ, कोई भी माँ अपने बच्चे को कहीं जाने के लिए स्वीकृत नहीं, स्वीकार नहीं करेगी। तो जब उसने बोला कि मैं आपको सौ रुपये देता हूँ, तो उस समय की बात है, सौ रुपया आज के समय में शायद अधिक वैल्यू नहीं है, लेकिन पुराने ज़माने की बात है, तो उस समय सौ रुपया बहुत बड़ा रुपया होता था। इसीलिए उसकी माँ सौ रुपये की बात सुनकर उसका हिचक खत्म हो गया और उसे आज्ञा दे दिया जाने के लिए। राम रतन ने बालक से पूछा, क्यों भाई, राम का पाठ याद करोगे ना? तो बालक क्या बोल रहा है, करूंगा। बालक ने सरलता से जवाब दिया। तब तुम तीर चलाकर ताड़का को कैसे मारोगे? अब रामायण के बारे में उसको बतला रहा है और बोल रहा है कि तुम कैसे क्या करोगे। तो बालक छोटी सी धनुही से तीर का ऐसा सरल संधान किया कि राम रतन खुशी से निहाल हो उठा। ऐसा अच्छा बालक कहीं नहीं मिलेगा, कभी नहीं मिलेगा। यह बालक राम का प्रतिरूप है। राम का अभिनय इसके पास आकर सत्य और साकार हो उठा। जब बालक को इस तरह का सवाल पूछा गया तो राम, उसके पास एक धनुष था, जो बचपन में बच्चे धनुष बनाकर खेलते हैं। आजकल के बच्चे शायद ही खेलते हैं, लेकिन हम लोग अपने समय में धनुष बनाकर खेलते थे। तो उस, उसी को धनु ही बतला रहा है। उसी से वह एक उसमें तीर लगाता है और इस तरह से चलाकर दिखाता है। राम रतन उसको देखकर काफ़ी खुश हो जाता है और उसको ऐसा लगता है कि नहीं, इससे अच्छा बालक राम का रोल करने के लिए और नहीं मिलेगा। राम रतन उस बालक के बारे में सोचता है कि अगर इस बालक को राम बनाया जाए तो लगेगा कि सचमुच का राम है। इस तरह से सत्यता साकार हो उठेगा। दूसरे दिन से ही Ramleela के दर्शकों की भीड़ तिगुनी चौगुनी होने लगी। वह बालक राम के रूप और अभिनय को सार्थक कर रहा था।
जब उस तरह का रोल निभाने वाला कोई मिल जाता है तो दर्शकों की भीड़ तिगुनी और चौगुनी होने लगती है। तो वही हुआ। फिर 22 वर्ष व्यतीत हो गए। इतने दिनों की बड़ी लंबी अनेकानेक कहानियाँ हैं। राम रतन की रामलीला पार्टी आज भारतवर्ष में विख्यात है। पार्टी के पास धन है, सम्मान है, प्रतिष्ठा है, मगर फिर भी राम रतन को शांति नहीं। अब उसकी पार्टी ग्वालियर में आई है। सम्राट ने खास तौर पर उसकी रामलीला पार्टी को निमंत्रण दिया है। लोग उत्सुक हैं, मगर राम रतन जानबूझकर पंद्रह दिनों से देरी कर रहा है। अब ये जो घटना घटी, जो उसे राम के लिए वो बच्चा मिल गया, अब उसके बाद 22 वर्ष बीत गए हैं, वो तो पुरानी बात हो गई। अब 22 वर्ष तक वो रामलीला की नाटक जो है अभी भी कर रहा है और कई सारी कहानियाँ करता है। पूरे भारतवर्ष में विख्यात हो गया, प्रसिद्ध हो गया है। उसके पास आज धन, सम्मान, प्रतिष्ठा सब कुछ है, लेकिन फिर भी राम रतन को शांति नहीं है। अब ये पार्टी जो है ग्वालियर में आई है और लोग उत्सुक हैं उसके रामलीला नाटक को देखने के लिए, लेकिन राम रतन पंद्रह दिनों से जानबूझकर देरी कर रहा है। अब क्यों देरी कर रहा है? उसके पास रावण की कमी है। अब 22 वर्ष बाद अब उसके पास एक अच्छा रावण का रोल करने वाला कोई व्यक्ति नहीं। जो व्यक्ति रावण का पाठ करता है वह राम रतन को पसंद नहीं, फिर उसे ग्वालियर के नरेश कैसे पसंद करेंगे? इतनी बड़ी पृथ्वी पर उसे एक रावण नहीं मिलता। राम रतन रावण खोज रहा है और परेशान हो रहा है। अब वह देर इसीलिए कर रहा है क्योंकि उसके पास रावण करने वाला एक अच्छा व्यक्ति नहीं है। जो रावण का रोल कर रहा है उसे वह खुद पसंद नहीं करता है, तो यहाँ के लोग कैसे पसंद करेंगे? यहाँ के जिस राजा ने उसे निमंत्रित करके बुलाया है वह कैसे पसंद करेगा? क्योंकि राम रतन को खुद पसंद नहीं है, लोगों को पसंद नहीं आएगा, इसीलिए वह परेशान है। अब उसकी समझ में नहीं आ रहा है कि इतनी बड़ी पृथ्वी में उसे राम कहाँ से मिलेगा। अब वह रावण का खोज कर रहा है और परेशान हो रहा है। रावण जैसी प्रतिछवि कहीं नहीं दिखती। उस रावण के भयानक चेहरे पर क्रोध था। अब उसे जिस प्रकार का रावण चाहिए वैसा उसको मिल नहीं रहा है। उसके पास जो रावण था उस रावण में क्रोध था, हिंसा था, तो उस तरह की चीज़ें होनी चाहिए। उसके भारी गले से कर्कश आवाज़ निकलती थी। हाँ, ऐसा ही रावण होना चाहिए, ऐसा ही रावण रामलीला में सजेगा, ऐसा ही रावण जगन्माता जानकी का हरण कर सकेगा। तो इस तरह का रावण उसके पास था, लेकिन अब इस तरह का नहीं है उसके पास रावण, और ऐसा ही उसको चाहिए। और आखिर ऐसा ही एक व्यक्ति उसे एक शराब खाने में दिखाई दिया। उसके चेहरे पर अभिमान और क्रूरता थी। कर्कश कंठ से गालियों की बौछार निकल रही थी। दुकानदार से वह मुफ्त में शराब मांग रहा था, लेकिन शराब के बदले दोनों में बेशुमार गालियों का विनिमय होने लगा था। वह जिस तरह का रावण का रोल निभाने वाला व्यक्ति खोज रहा था, उसी तरह का एक व्यक्ति उसे शराब खाने में दिखाई दिया और उसका आवाज़ कर्कश था, भारी था, और वह गालियों की बौछार, मतलब बहुत गाली दे रहा था, उसके हर बात पे गाली निकल रहा था, और दुकानदार से वह मुफ्त में शराब पीने का जिद कर रहा था।
तो दोनों एक दूसरे को गालियाँ दे रहे थे। हाँ, यही व्यक्ति है जो चाहे तो रावण बनकर सचमुच सज सकता है। चेहरे पर कैसी भयानकता है, आंखों में कितना कमीनापन है। यह साधु का कपटवेश धारण करके सीता के पास जाएगा तब भी मन, वाणी और रूप की भयानकता नहीं मिटेगी। देखते ही लोग कह देंगे यही रावण है, कपटी बदमाश। और इस तरह का जब भी कोई नेगेटिव पार्ट करता है तो लोगों के मन में इस तरह की भावना आनी चाहिए कि हाँ ये बदमाश है, ये कमीना है, इस तरह की बातें। जैसे कि जब हम लोग बचपन में मूवी देखते थे और अमरीश पुरी जी को जब देखते थे तो हम लोग बच्चे लोग गालियाँ देने लगते थे, यही बदमाश है, यही गुंडा है। इसी तरह की जो है चेहरे में ऐसी भयानकता जिसमें रहेगा वही रावण का रोल असली रूप से कर सकेगा। तो इसी तरह का वो आदमी में दिखाई पड़ रहा था। राम रतन को बिल्कुल ऐसा ही लगा। राम रतन आगे बढ़ गया और दुकानदार के सामने चवन्नी फेंक कर बोला, भाई मेरी ओर से इन्हें पिला दो एक बोतल। तो उस ज़माने की बात है, तो उस समय कम पैसे में मिलती होगी शराबें, इसीलिए एक चवन्नी को देखकर और राम रतन बोलता है दुकानदार से कि इसे इतने रुपये की जो है एक बोतल शराब पिला दो। तो रावण जो रहता है वो क्या बोल रहा है, आई रावण की प्रतिछवि वाला व्यक्ति बोला, तू तो बड़ा दयावान है यार, बतला मैं तेरा क्या करूं, तू मुझसे क्या काम लेगा। तो जब ऐसी स्थिति को देखा वो जो व्यक्ति था तो बोला, तुम तो बहुत दयावान हो, क्या बात है, तुम्हारे लिए मैं क्या कर सकता हूँ। राम रतन ने कहा, मेरी एक Ramleela पार्टी है, मैं उसमें तुम्हें रावण का पार्ट देना चाहता हूँ। तो आदमी चौंक जाता है, रावण, अच्छा मैं करूँगा। तो वह बोलता है कि ठीक है, मैं रावण का रोल कर लूँगा। और सचमुच उसके द्वारा रावण का काम सबसे अच्छा हुआ। रामलीला समाप्त होने के बाद राम रतन ने उससे पूछा, बोलो आज पुरस्कार में मैं तुम्हें क्या दूं। अब उस व्यक्ति को ले आता है, रामलीला में रावण का रोल उससे करवाता है और वाकई में वह रावण के रोल के लिए बहुत ही उपयुक्त निकला, काफ़ी अच्छे तरीके से किया। और रामलीला जब समाप्त हो जाता है तो राम रतन उससे पूछता है कि अब तुम्हें पुरस्कार क्या चाहिए। तो रावण ने कहा, मैं आपसे पहले भी बहुत कुछ पा चुका हूँ, अब आज क्या मांगूँ। तो रावण इस तरह की जब बातें करता है तो राम रतन चौंक जाता है कि पहले, राम रतन ने आश्चर्य से कहा, मैंने तो पहले तुम्हें कभी देखा ही नहीं, कि मैंने तुम्हें तो कभी देखा ही नहीं, फिर तुम पहले क्या पा चुके हो। हाँ, आप नहीं पहचान सके, लेकिन मैंने आपको पहले दिन ही पहचान लिया था। मैं वही आदमी हूँ जो लड़कपन में आपके यहाँ राम का पाठ किया करता था। उसके बाद मेरे मामा आकर आपसे मुझे ले गए। याद कीजिए, मैं वही आदमी हूँ, एक दिन आपके यहाँ मैं राम बनता था, याद आया? अब वो आदमी बतला रहा है कि जब मैं बच्चा था उस समय आपके यहाँ जो राम का रोल किया करता था, मैं वही आदमी हूँ और आज रावण का पाठ कर रहा हूँ। आप याद कीजिए कि आपको याद आ रहा है। तो फिर राम रतन अपने यादाश्त पे जोर डालता है और बोलता है, हाँ अब सब आ, याद आ गया। रावण के उस भयानक चेहरे के भीतर से राम रतन को राम की वही सांवली सलोनी निर्मल छवि फूटती हुई सी दिखलाई पड़ी। वह आश्चर्य से चकित होकर बोल उठा, हाँ तुम वही राम हो, मुझे याद आ गया, तुम वही राम हो। यहाँ पे कितनी विडंबना की बात है कि वो जो लड़का राम का रोल किया करता था, वह निर्मल निश्चल सांवला सलोना बच्चा, और आज 22 वर्ष के अंतराल के बाद इस तरह का उसमें बदलाव आ गया कि अब वह रावण के रोल के लिए उपयुक्त हो गया। अब सम-, सोचने वाली बात है कि ऐसा क्यों हुआ, समय किस तरह से लोगों के जीवन में बदलाव लाता है। तो आइए देखते हैं इसमें क्या क्वेश्चंस दिया हुआ है। नंबर वन में पढ़ें और समझें, यहाँ पे हिंदी शब्दार्थ दिया हुआ है, आप इसे आसान समझने की भूल न करें। हिंदी शब्दार्थ भी कठिन हुआ करता है, समय पे आपको याद नहीं पड़ेगा, इसीलिए कम से कम दो चार पाँच बार इसको पढ़ लेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। क्वेश्चन नंबर टू, विलोम शब्द, उल्टा शब्द जिसे बोल सकते हैं, विपरीतार्थक शब्द बोल सकते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री, थ्री में वर्तनी शुद्ध करें, तो वर्तनी मतलब यहाँ पे कुछ मात्रा ऐसा दिया गया है जिसको गलत दिया गया है, उसको सही करना है। और क्वेश्चन नंबर फोर, सोचें और बतलाएं, इस चैप्टर का मुख्य क्वेश्चन है। तो आइए मैं आप लोगों को इसका आंसर बना के दिखाता हूँ। यह है चैप्टर 15 का क्वेश्चन आंसर। क्वेश्चन नंबर थ्री में इनकी वर्तनी शुद्ध करें, तो यहाँ पे जो गलत शब्द दिया गया है उसको सही करके लिखना है। तो यहाँ पे सभी शब्दों को सही कर दिया गया है। क्वेश्चन नंबर फोर में सोचें और बतलाएं, रामलीला राम रतन के कितने पीढ़ियों से चला आ रहा था? रामलीला राम रतन के सात पीढ़ियों से चला आ रहा था। राम के अभिनय के लिए कैसा कलाकार चाहिए था? राम के अभिनय के लिए एक सांवला सलोना बालक चाहिए था जो राम का अभिनय कर सके। राम रतन ने उस बालक में क्या देखा? राम रतन ने उस बालक में वही सारी खूबियां देखा जो वह ढूंढ रहा था। वैसा ही अबोध, वैसा ही भोला, निर्मल, निश्चल, सांवला सलोना बालक पार्क में तितलियों के पीछे दौड़ रहा था। उसने धनुही से क्या किया? उसने धनुही से तीर का ऐसा सरल संधान किया कि राम रतन खुशी से निहाल हो उठा। रावण का अभिनय करने वाला कहाँ मिला? रावण का अभिनय करने वाला एक शराब खाने में मिला। रावण का अभिनय करने वाले ने अपने बारे में क्या बताया? रावण का अभिनय करने वाले ने अपने बारे में बताया कि मैं वही आदमी हूँ जो लड़कपन में आपके यहाँ राम का पाठ किया करता था। राम के समान निर्मल निश्चल रावण के समान कैसे हो गया? बुरी संगति के कारण राम के समान निर्मल निश्चल रावण के समान हो गया। उस बालक के घर की हालत कैसी थी? उस बालक के घर की हालत ठीक नहीं थी। तीन गायों के दूध से ही घर का काम चलता था। बाईस वर्षों के बाद राम रतन किसे खोज रहा था? वह रावण का अभिनय करने वाले को खोज रहा था। राम रतन रामलीला का दल तोड़ नहीं सका, क्यों? रामलीला राम रतन का खानदानी पेशा था, वह सात पीढ़ियों से चला आ रहा था, इसलिए राम रतन रामलीला का दल तोड़ नहीं सका। तो यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो जाता है। अगर आप लोगों को हमारे वीडियो से थोड़ा भी मदद मिलता है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगले चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग अगले वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।